हिमाचत प्रदेश में भाजपा सरकार के द्वारा बीते चार सालों में कहीं विकास कारियों को अंजाम दिया और अब इस साल उसके परिणाम भी सामने आ रही हैं देश के चार राजियों में भी भाजपा को पूर्न रूप से बहुमत हासल हुआ है तो ऐसे में प्रदेश में एक बार फिर से भाजपा सरकार रिपीट होगी जिला कुल्यू के मुख्यालए धालपूर के परिधी ग्रह में कुल्यू भाजपा मंडल की मासिक बैठक को संबोधित करते हुए पूर्ग विधायक महिश्वर सिंग ने कही उन्होंने कहा कि ये मीटिंग जो है हमारे जो मंडल अध्यक्षिया हैं जो मेरे साथ खड़े हैं इनका एक सुजाव रहा और निर्देश भी रहा कि हम एक मासिक बैठक किया करें और संयोग ऐसा देखी कि आज का दिन था कि हमने ये मीटिंग की और मीटिंग में प्रदान जी का जोश भी देखने नहीं बनता था और जो कारे करता उमड का रहे हैं उनका भी जोश बनता था देखते थे तो मुझे लगता है कि पार्टी के प्रती कारे करता ने पूरी त्यारी रख कर दी है और उनमें उत्सा है और ये उत्सा कमना हो इसलिए मैं सरकार से भी निवेदन करूंगा और अपनी पार्टी से भी कि जो लोगों की बर्षों से लटकी मांगे पड़ी हुई है उनकी थर्प थोड़ा ध्यान दे और इस वबागय की बात है कि अब 21 तारिक को माने वर मुख्य मंत्री जी यहां पदारेंगे जो जो जोलन्त समस्या हैं उसके लिए उनसे टाइम लेकर बात की जाएगी जो हाली में चुनाव हुए है उनमें चार परांतों में जहां भारतिय जन्ता पार्टी को जीत आसल हुई है उसके लिए भी बहुत खुशी मनाई गई मंडल ने मिठाई का प्रबंद किया था और मिठाई का वितर्ण भी किया है और हमें आशाईनी बलके पूर्न विश्वा से इसी परकार का परिणाम अपने जेराम जी जो हमारे मुखे मंत्री जी है झाल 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 झाल